शुष्या कमारजा जुड़गा हैं बहुत बहुत स्वागत आपका तैसीन अनुराग ठाकुर ने क्योंकि आज जयन्ती है सुभाश अंद्रबोस की और ऐसे में अनुराग ठाकुर ने कहा कि देश में आप देखिए एक जो कीटी मान है और एक जो लेगसी है वो सुभाश अ सुभाश संद्रबोस से डरते थे गांधी जी भी गांधी जी से भी वो नहीं डरते थे तैसीन पुनावाला गोट से जिन्दाबाद के नारे लगाने वाले आरे से सर्भाश पा के एंपीज और मिनिस्टर्स को कंभीरता से नहीं लेना चाहिए यह दीन द्याल उपाज़े वाट्साइप उनिवर्सिटी से ग्रैचुएट होते भार आते हैं सच्चा ही क्या है बोस को क्योंकि सुभा सुभाश चंद्र बोस ने सिंगपोर से रेडियो में देश को संबोधित करते हुए सुभाश चंद्र बोस लिखते है मैं उनको कोट करता हूँ मेरा मेरा दिमाग हैरू के साथ है लेकिन मेरा दिल गांधी के साथ है यह सुभाश चंद्र बोस अपनी किताब में लिखते है ये बात सही है टीमसी के प्रवक्ता नहीं सही किया कि गांधी के गांधी जी के नॉमिनी को सुभाज संद्र बोस अराधी दे चुनाव है और गांधी जी ने ये कहा था कि ये मेरी हार है लेकिन इसके बात की बात नहीं कहेगे इसके बात क्या होता है और क्योंकि इसमें मैं पेचडि कराऑं मैं बाता हूं सुभास संद्र बोस को पंडिट जवाला नेहरू गांधी जी के पास ले जा और कहते हैं इन्होंने चुनाव जीता है आपको यह स्वीकार करना होगा और गांधी स्वीकार करते हैं इसके आगे की बात आपको बताता हूँ रवी नदी के किनारे गांधी जी और नहरू जी के बीच में जो पहली बार मद्वेद होता है वो संपून आजादी को ले करूता है नहरू केते हम कराची डेक्लेरेशन लाहर डेक्लेरेशन में संपून आजादी की मांग करेंगे और गांधी कहते हम इसकी संपून आजादी की मांग नहरू का साथ देते हैं सुभाज संद्र बोस रवी के किनारे तिरंगा को लहराया जाता है और सुभाज संद्र बोस कहते हैं मैं कोट करता हूँ गांधी के अगर इस देश का कोई बड़ा नेता है वो है जवालाल नेर। आएने में जो उनकी यूनित्स टेए वो किसके नाम किसके पिछलों के नाम रखता है गांगी नेरू और जब लाल के लिए ट्रायल हुआ उनको डिफेंड करने के लिए एक रिफ्ट किया था पंडिट जवाला नेरू का डिफेंड सुनका और कुछ लोगों को सजा से बचाए यह सचाए है लेकिन दियाल उपाद है वाट्साप उनिवर्सिटी में पढ़ने वाले चाहे अनूरा ठाकुट जी हो या कोई और हो उन्होंने ना इतिहास पढ़ा है ना बोस की कोई किताब पढ़ी है आग पंदीत दियाल उपाद्या उपाद्या बनारस हिंदी उनिवर्सिटी है जहां पर आहां च्वे पा आर्टें के वह सक्षेस्फफल तरीके से देश की सेवा कर रहे हैं तो उस उनिवर्स्टी को बद्ढाम ना करें रहीवाद सुभासर्ण बोस किसके जो सबना गलत सवाल ह तो जब हमारा देश सुतनतता संग्राम के लिए लड़ रहा था तो सब लोग किसी निकी तरीके से पहले कॉंग्रेस से जुड़े फिर आइडिलोजिकल डिफरेंसे हुए और अपनी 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 अपने संस्थाय बनाई अपने अपने ऑगनाईजेशन्स पनाई आप लूसिवनेस हम सब को बच्पन सिखाया था हमारी आइडिलोजी के साफै कि सब का समान करो सब पे विष्वास करो सब को समान समझो तो यह कहना कि उनकी आइडिलोजी हमारी आइडिलोजी या हिंदुकी या हिंदुकता कैइड़ोजी लहां पर गलफ immersive को सब लो वांपनति थे और RSS दक्षिन पन थी है जी मुझे लगता है कि शायद उनको RSS की जो समझ है वो समझ में उनको थोड़ा सा अपना ग्यानवर्दन करना चाहिए क्योंकि मैं जी नहीं लगता जब RSS ग्राउंड पे काम करती है कहीं फिलेट सुचेशन होती है का किया है फिलेट जाती के लिए का किया है उननिश सो पचिस से उननीश सो शैतालिस तक सुवास चंडर बोस सुवास चंडर बोस 15 अगश कर्या ती टिरंगा कूँ पार के निचे कुछल दिया you थो यह आ पो यहां पो इतिया सिखाने के लिए तियुकि नहीं बैटा हूँ. पन्गाल के इंस्ता है आप से ज़नकारी होता है. क्मिनिस्स पार्टी की ज़याँ है. यह साथप होती. चो सायद आपकी देश में कहीं सरकारें होतीं, कहीं पर देशों में सरकारें होतीं. आपकी आइडिलोजी को जन्ता ने नका रहा है, आप वो आइडिलोजी नेता जी सुवास्चंद बोस्ट पर ना थुपें, एक एक वर्ड लीडर का सम्मान करें, आप एक हारे, रतनागर जी कुछ कहना चाहरे है, रतनागर जी कुछ कहना चाहरे है, मैं भी कुछ कहना चाहर जब नेता जी सुबाश्चंदर जापान गए थे और इनके सावरकर वीर सावरकर जो कहते हैं वैसे तो हम लोगों को जो है उनके क्यांट में ले जाकर क्यांगरेजियों के क्यांट में ले जाकर भर्त्या करा रहे थे तो आप सोचिए एक व्यक्ति जो जंगे आजादी की ल ए本当 कि कि रऊब ध्यक्ति आथत सेचे हैं जो आप वीरा जाकर जाईवन गडे हैं ले छिंग खेव झाब एलेवर जो शबने हैं यह पल्यामेव धर में लेयाने हैं यह उespère